Hello dosto, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग किसी लाइन को इक्वल पार्ट्स में कैसे बांटते हैं, इसी टॉपिक पर आज चर्चा करेंगे। हम लोग आज इस, आज के इस वीडियो में जानेंगे कि किसी लाइन को टेन इक्वल पार्ट्स में, एट इक्वल पार्ट्स में या ट्वेल्व इक्वल पार्ट्स में कैसे बांटते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर एक लाइन दी गई है, इस लाइन की लेंथ कोई भी हो सकती है, आपको एग्जाम में दस सेंटीमीटर के हो सकते हैं, पाँच सेंटीमीटर का हो सकता है या बारह सेंटीमीटर का हो सकता है या पंद्रह सेंटीमीटर का हो सकता है। तो मान लीजिए ये लाइन है मेरा एक्स वाई लाइन, और इसको बोला गया एग्ज़ाम में कि इस लाइन को आप एट इक्वल पार्ट्स में बांटें, तो कैसे बांटेंगे। तो हम लोग आज इसी टॉपिक पर चर्चा करेंगे कि इस लाइन को एट इक्वल पार्ट्स में या टेन इक्वल पार्ट्स में या ट्वेल्व इक्वल पार्ट्स में या ट्वेंटी इक्वल पार्ट्स में कैसे बांटें। तो आज हम लोग इसी पर चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, इसको प्रैक्टिकली करके देखते हैं कि इसको कैसे किया जा सकता है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर हमने एक लाइन ले लिया हुआ है जिसकी लेंथ जो है पंद्रह सेंटीमीटर है। अब एग्ज़ाम में हमने कहा आपको कि ये लाइन की डिस्टेंस जो है, यानी कि लेंथ जो है कोई भी हो सकता है, पाँच सेंटीमीटर का हो सकता है, दस सेंटीमीटर का हो सकता है या बीस सेंटीमीटर का हो सकता है, चाहे जितनी लंबी हो लाइन हो, आप उसको इक्वल पार्ट्स में कैसे बांटेंगे। तो उसके लिए दोस्तों देखिए, हमने एक लाइन ले लिया है। अब इस लाइन का जो स्टार्टिंग पॉइंट, ये स्टार्टिंग पॉइंट है, इस स्टार्टिंग पॉइंट से आप क्या करेंगे, प्रोटेक्टर लेंगे और प्रोटेक्टर की मदद से आप क्या करेंगे, या तो तीस डिग्री का या साठ डिग्री का। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर हम इसको ऐसे प्रोटेक्टर को लगाते हैं तो यहाँ पर इसका मिड पॉइंट जो है, ये सेंटर पॉइंट, ये 90 डिग्री आ रहा है। तो हमें 90 डिग्री का नहीं लेना है, 90 डिग्री से हमें यहाँ से यहाँ कम ही रखना है। तो हम कोशिश करेंगे कि ये 60 डिग्री का हो तो बेहतर है, 30 डिग्री का हो तो बेहतर है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर 30 डिग्री का लेकर के देखते हैं कि इस पर कैसे हम लोग लाइन को इक्वल पार्ट्स में बांटें। तो हमने यहाँ पर दोस्तों 30 डिग्री के एंगल पर मार्किंग कर लिया, तो ये मेरा 30 डिग्री है। अब यहाँ से हमें क्या करना होगा, एक लाइन लेनी होगी। तो चलिए हम एक इंक्लाइंड लाइन ले लेते हैं। तो यहाँ से दोस्तों हमने एक इंक्लाइंड लाइन ले लिया। अब मान लीजिए कि इस लाइन को हमें टेन इक्वल पार्ट्स में बोल रहा है बांटने को, तो हम क्या करेंगे कि यहाँ अपने कंपास में कोई भी साइज़ खोल लेंगे। अब साइज़ डिपेंड करता है ये जो लाइन है एक्स वाई लाइन, उसकी लेंथ के अनुसार कि उसकी लेंथ कितनी है, उसी हिसाब से आप कंपास का साइज़ छोटा या बड़ा करेंगे। तो मान लीजिए कि हमने ये साइज़ ले लिया। अब इस साइज़ से क्या करेंगे, इस स्टार्टिंग पॉइंट से हम दस बार इस इंक्लाइंड लाइन पर कट लगाएंगे। तो ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, नौ हो गया और ये मेरा फाइनली दस हो गया। तो हमने इस इंक्लाइंड लाइन को क्या किया, उतने ही इक्वल पार्ट्स में आर्क लगाया है, कट लगाया इस इंक्लाइंड लाइन को जितना कि इसको हमें बांटना। अगर इस लाइन को हमें बारह बराबर भागों में बांटना होता तो हम इस इंक्लाइंड लाइन पर बारह बार कंपास से कट लगाते उस इंक्लाइंड लाइन पर। तो हमने अभी दस कट लगाया है तो हमें इस लाइन को कितने पार्ट्स में बांटना होगा, दस पार्ट्स में। तो अब हम उसके लिए क्या करेंगे, देखिए आपका जो ये लास्ट पॉइंट है ये, इसको इस एक्स वाई लाइन के लास्ट पॉइंट से मिला देना है। तो हमने यहाँ मिला दिया। अब इसी के पैरेलल जितने कट लगाए हैं आप उस इंक्लाइंड लाइन पर सबको ला करके यहाँ ट्रांसफ़र कीजिएगा। तो ये मेरा ये यहाँ आ गया। ये इसी तरीके से जो है दोस्तों सबको पैरेलल लाइन ले करके उस एक्स वाई लाइन पर ट्रांसफ़र करेंगे जिसको आपको इक्वल पार्ट्स में बांटने हैं। तो हमने सारे लाइन को पॉइंट को क्या किया, उस लाइन पर ट्रांसफ़र कर दिया। दोस्तों अब देखिए इसकी नेमिंग करके देखते हैं। तो ये मेरा ज़ीरो, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये four, five, six, seven, eight, nine और ये मेरा टेन। तो हम इस तरीके से किसी भी हॉरिजॉन्टल लाइन को दस इक्वल पार्ट्स में हो, पंद्रह इक्वल पार्ट्स में हो या बारह इक्वल पार्ट्स में हो या आठ इक्वल पार्ट्स में ही क्यों ना हो, हम उस तरीके से इसको इक्वल पार्ट्स में दोस्तों बदल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप करेंगे तो आपको एग्ज़ाम में कंप्लीट मार्क्स मिलेंगे। और ये जो सवाल आज हमने पढ़ा है, जो बे, ये बेसिक चीज़ है फीटर के लिए और इलेक्ट्रीशियन के लिए। और जब हम इस बेसिक चीज़ को सीख लेते हैं तो हमें आगे जब सेकेंड ईयर में जाते हैं तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है उस टाइम में। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और साथ में मेरे चैनल को लाइक भी कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए। Thank you.